गाइस अगर आप लोग को इस बीड में टोप क्वालिटी लेनी है ना तो आप लोग को इन ओनर से कॉंटक करना चाहिए क्योंकि भाई इनके पास जो डोग्स हैं वो मल्टिपल कंट्री चैंपियन है और डायक्ट इंपोर्ट भी हैं और इनके पास जितने ही डोग्स होते हैं उन सभी की ब्रीडिंग इनके कैनल पर ही होती है तो परचेस करने जब आप लोग जाओगे तो उन्हें डायक्ट ली देख भी सकते हो वैसे आईनो आप लोग को 15 सेकिंड्स पहले भी पता लग गया होगा कि हम लोग किस बीड के बारे में बात करने वाले हैं बट फिर भी मैं आप लोग को बता देता हूँ कि आज की वीडियो में हम बात करेंगे वनोपनी फेमस और एक काफी ब्यूटिफुल डोग पीड के और जो डिफॉर्मिंग है वो भी टाइम टू टाइम हो रही हैं और श्याद आप लोग को पता होगा कि सेकिंड्स की में एक ऐसी चीज़ है जिसके वेसे आप लोग को पांसाल जवर पे एक्स्रा देने पड़ते हैं और वो है इनकी ब्लू आइस तो अगर आप लोग को भ पादर जो की वाडू क्वालेटी में है और यह डायक्ट थाइलाइंड इंपोर्ट है और सिर्फ इतना है यह थाइलाइंड, USA, Canada और इंडियन चैंपियन भी हैं और फैंच सिर्फ इतना है नहीं और के पास यह कुछ और साइबन इसकी भी अवैलेबल हैं जो की फैंट टे सहबेंस की दिखने में तोड़े ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड ज़्यादा खूपसूरुत लगते हैं तो दोस्तों अगर आप लोग को पेपर्स का बात का जंजट नीचिये, क्वालिटी अल्टीमेट चिये और किसी भी तरह का कोई कुम्प्रोमाइज नहीं करना है तो आप लोग बेफिकर होके इस पपी के लिए जा सकते हैं वैसे मैं आप लोग को इसकी बाखिक इनफर्मिशन भी प्रोवाइड करा देता हूँ तो यह सबसे बैस्त है और वॉटी फॉली कोट में और इंपोर्ट के बची होते हैं तो उनकर प्राइस 45-50,000 उपीस तक रखते हैं लेकिन वो प्राइस आप यहाँ पर बिल्कुल नहीं मिलेगा By the way friends I hope आप लोगों को ये वीडियो पसना है तो please वीडियो को लाइक जरू करते हैं तो मिलता हूँ आप लोगों से हमारी एक और new and interesting वीडियो में So take care and bye bye